वेलकम दोस्तों नमस्कार अगर आप भी Samsung का कोई smartphone यूज़ कर रहे हो A-series, J-series या पिर Note 20 Ultra S10 Lite जो भी smartphone यूज़ करते हो Samsung का तो इस वीडियो को पूरा देखें बिल्कु स्कीप मत करना आप ये बहुत ही ये काम की वीडियो होने वाली हो तो Samsung के smartphone के camera processing बहुत ही कमाल होते ह आपको कोई external application जैसे की G camera डाउनलोड करना नहीं परता है क्योंकि बहुत ही sharp photos आती है बहुत ही अच्छी वीडियो होती है क्योंकि Samsung अपने camera के अंदर बहुत ही कमाल की processing करता है ऐसे में Samsung smartphone के camera app के अंदर जो कि stock app होता है camera का उसमें कुछ कमाल के features कुछ settings होती है जो कि शायद से आपको नहीं पता हो कि कुछ लोग को पता हो सकते हैं लेकिन बहुत ही कम लोग होते हो कि तो मैं बिल्कुल guarantee के साथ में बलता हो कि लगबग 70-80% लोग को ये settings और ये features पता नहीं होंगे तो ये जो भी features है जो कि आपको पता नहीं है मैं आपको बताने आ रहा हो कि तो आप इस वीडियो को बिल्कुल से like करना और share भी करते हैं तो बहुत कमाल की वीडियो होने वाली है तो जिन phone में 2.5 के update आपको देखने मिलती है या फिर जो phone थोड़े 15,000 से smartphone में अगर कोई features नहीं है तो फिर आप उसके लिए update का बेट कर सकते हो तो setting number 1 जो कि selfie camera में बहुत यूसपूल होती है बहुत लोगों नहीं पता होता है लेकिन आप जान दो इसके बाद में आपको बिल्कुल दिक्कत नहीं आएगी तो जब हम selfie camera से कुछ photo capture करते है तो हमने एक साथ देखा हो कि जो भी लिखावर होती है फिर जो भी हम सही तरीके से फोटो केप्टर करते हैं वह हमें उल्टी नजर आती है यह नहीं कि हमने राइट हैं वाच पेंट रखी तो हमें लेफ्ट हैं नजर आती है तो ऐसे उल्टा यहापी नजर आता है selfie camera से फोटो आएगी तो यह सबसे पहले यूजपूल सेटिंग ती जो कि आप अपलाए करके देख सकते हो सेटिंग नमर टू जो कि है ऑटो एच डिया तो सैंसुन के स्मार्टोन आप यूज़ करते हो तो आप सभी को पता है कि रियर में आप रियर क्यामरा से HDR का मोर्ड आन कर सकते हो जाता है तो सिंपल से जाइए क्यामरा के सेटिंग में और आपको देखने मिलता है यहाप पर और यहापको देखने मिलता है रिकॉर्ट फ्रंट वीडियो इन एच डिया तो यहाप इसको ओन करे और आप सेल्फी क्यामरा से भी HDR वीडियो और फोटो शूट कर सकते हो यह बिल्कुल एक जगे पर प्लेस्मेंट नहीं करते आती है तो ऐसे में आप जो शुटर बड़ारे उसको आप मूँ कर सकते हो अपने हिसाब से स्क्रीन के ओपर कहीं पर बी और फिर आप जैसी फोटो कैप्चर करना चाहते हो बिल्कुल आसाली से जब आपने इसको मूँ कर र जया हुआ सकते हो अगले कमाल के कान सेटिंग के बाद जो क्यों होता है ब्रस्ट मोड यानि कि आप लगातार बिल्कुल एक की क्लिक के अंदर 30 या फिर जो भी आपके फोन में सेटिंग होती उतने फोटो आप किस फोन में 25 फोटो किसे फोटो आप कैप्चर कर सकते हो आपके smartphone में इनेबल होगा लेकिन अगर इनेबल नहीं है तो आपको सबसे पहला option चूज करना है जो कि यह टेक brushed shot ओके इसको आपको क्लिक करना है ओके यह on होने के बाद में आपका जो है वो shutter button on हो जाएगा ओके लेकिन यह जो है ना आपके बिल्कुल 324 या फिर 916 या फिर 1 mode काम नहीं करता है या फिर selfie camera 25 का या फिर 32 का है तो अगर आप उसको high mega missile के ओपर रखते हो तो वहाँ पर यह काम नहीं करता तो यह आपको ध्याद में रखना है लेकिन आप इसे ऐसे enable कर सकते हो बहुत कमाल का लागा मुझे और आप continuously shot ले सकते हो और एक साथ इतने photo capture होने के बाद में जब आप gallery में चेक करोगे तो यह बिल्कुल साथ में link होते है अलग अलग नहीं हो पाते है तो आपको करना गया है कि आपको simple से website में एक option देखने मिलता है जो की होता है select items ओके आपको इसको all करना है और इसको download कर ले हैं तो आप सभी जो आपने capture कर रखे चार-पांच और बाकी के photo खराब है तो आप उसको निकाल करके बाकी और photos को भी select कर सकते हो और बस उनको ही save कर सकते हो तो आप इस तरह से इन photos को brush mode भी निकाल करके उसको save करके फिर उसको बाद में अपने file में या फिर gallery में तरक सकते हो अगले setting के बाद को जो कि बहुत ही यूज किया होगा तो जो कि है smart selfie angle ओके तो जब आप selfie camera से photo captive करते हो और दो से ज्यादा लोग अगर selfie के अंदर आते हैं तो यह automatically switch करता है wide angle selfie के अंदर ओके आपको simple से enable करने के लिए setting में जाना है camera के setting में आना है तो आपको नीचे देखने मिलता स्क्रॉल करने के बाद में smart selfie angle आपको simple से इसको enable कर लेना होगे तो दो लोगों से ज्यादा लोग अगर selfie के अंदर आते हैं तो यह wide angle camera को on कर देता है यहने कि इसके setting को on कर देता है और फिर आपकी जो selfie वो wide angle में आते हो जाए से लोग इसमें capture हो जाते है तो यह भी कमाल का features आपको इसमें देखने मिल जिनको camera के अंदर इतना बिल्कुल इतना knowledge नहीं होता है कैसे इसको set करते है वो बिल्कुल simple से photo capture करते है लेकिन उनकी photo इतनी quality नहीं आपाती उसके अंदर तो आपको simple से करना है कि आपको टॉप साइड में आपको देखने मिलता है 3 is to 4 का ratio तो आपको टैप करने के बाद मे 32 MP camera होगा तो आप 32 set कीजे या फिर 64 होगा तो 64 के उपर क्लिक कीजे या फिर अगर आपके phone में 48 होगा तो आप उसके उपर set कीजे और फिर आप photo capture कीजे तो आपके photo sharp देखने मिलती है आपको या रियर और selfie camera दोनों में तरफ आप कर सकते हो और video recording के बात करे तो यहापे भ size ओके या फिर front video size ओके आपको इस पर click करने के बाद में उपर top में देखने मिलता है resolution ओके यह होता है 16 to 9 के उपर आपको इसको पर tap करना है यहाप आप देख सकते हो कि आपको फोन में जो भी capability है उसकी इसाब से HD 720p 30 fps अगर आपका phone थोड़ा सा भारी वाला है तो उसमें आपको 30 fps के जगे 60 fps हो सकता है तो यहाप आप HD, Full HD या फिर 4 के उपर select कर सकते हो यह फिर आपको और भी नीचे देखने मिलते ही resolution जो की होता है full या फिर one by one तो आप इस तरह से आपने वीडियो के recording करते वक्त यहापर resolution को set कर सकते हो अगले features की बात को जो की है filter की ओके तो उसके color के हिसाब से आप filter choose कर सकते हो आप अपना custom filter लगा सकते हो तो आपके gallery में जितने भी photos आपने डाउनलोड कर रखी है अगर रेट color की हो अगर ग्रीन color की हो तो उस हिसाब से यह filter बना लेता है और आपके photo के अंदर उस तरह से यहापर इसका color tone आ जाता है आपका अप company का name आप यह पर model लिख के आता है आपको आप यहाप इसे अपने इसाब से customize कर सकते है आपको camera में आपको camera के setting में जाने के बाद में नीचे स्क्रॉल करना एकदम से आपको देखने मिलता है आपको सिंपल से इसको पर tap करना आप आपको देखने मिलता है on or off का button और आपको कि मैंने यहाप पर on कर दिया है और यहाप जब में capture कर लूगा photo आप देख सकते हो कि मैंने अभी एक photo capture की है और यहाप बस बिल्कुल नीचे वाजू side में take decide आपको देखने मिलता है ओके इस तरह से आपको Samsung triple camera और नीचे आपको देखने मिलता है take decide आप इस तरह से यहाप से अपना जो palm होता है अपने smartphone के selfie camera के सामने इस तरह से दिखाना है तो यहाप पे जो आपकी photo capture हो जाती है अगर आपके phone में enable नहीं है तो simple से आपको setting में जाना है और यहाप आपको shooting method में जाना है जो आपको देखने मिलता है show palm तो यहाप इसे enable कर दो सभी के phone में enable होता है अगर enable है और आपको use करते नहीं आ रहा simple से आपको ऐसे palm को use करना है selfie camera के सामने और यहाप पर अपने आप timer लग जाएगा और आपी photo capture हो जाती है यह simple सा features था इसे नहीं पता है वो इसे use करके देख सकता है अगले बहुत ही कमाल के या पर interesting features की बात को जो किये camera में video mode के साथ में आपको देखने मिलता है right side में ऊपर top में एक AR doodle का जो भी AR emoji बोलो यह पर doodle बोलो उसका आपको option देखने मिलता है तो मैं front camera select करूंगा और उसको मैंने click किया तो यहापे मेरा face आपको देखने मिलता है और यह बहुत से option आपको देखने मिलते है नीचे वाजू आ साथा यह फिर कम कर सकते हो और मैंने आपके color select किया चार नमर वाला जो की red है शायद से इसके साथ में अपनी जो है वो beard बना लूँगा इस तरह से ओके और यह artificial beard है और जैसे मैं मूग करूंगा अपने face को यह मेरे face के साथ में ही रहेगी बिल्कुल connect रहेगी ओके तो बिल मूच बना ली और यह मूच मेरे साथ में रहेगी यहने कि बिल्कुल अलग नहीं होगी तो यह बहुत interesting लगता है और मेंसाब से यह एक फ़णी तरीके से आप इससे ले सकते हो और बच्चे अगर आपके घर में है उनके पास में अगर आप phone देते हो तो आप इससे उनके स option भी देखने मिलते हैं तो आप इसको भी on कर सकते हो और ar doodle icon जो आप अपने screen के ओपर भी ला सकते हो तो यह पर इसको आप इस तरह से enable करने के बाद में ड्रौ करने के बाद में आप इसको record भी कर सकते हो और record लगबग शायद से 1 मीट के असपस record हो जाता है उसके बाद मे आप इसको record करने के बाद में इसको as a galer के अंदर आप से हो करकी भी रख सकते हो तो यह मुझे कमाल का लगाई features बहुत definitely बहुत अच्छा लगा मुझे अगला option जो है जो की show date and location कैसे enable करें तो देखो जब फोटो capture करते हो तो ऐससे मैं आपको right side में नीचे बाजू date or location दे आपको right side में तीन dots देखने मिलते है उस पर आप click किजे इसके setting में जीए और आपको यह देखने मिलता है show date and location info आपको इससे on कर देना है okay अब जैसे आप इससे on करोगे तो आप जो भी photo capture करोगे उसके साथ में date and location आपको देखने मिल जाएगी right side में नीचे बाजू okay अब slow motion super slow motion उती है यह बैसी होती है fast forward videos अगर आप vlogging videos बनाते हो तो आपके लिए बहुत helpful है अगर आप नहीं भी बनाते हो इससे use करके देखे आपको simple से camera में आपको more option देखने मिलता है यह पर आपको more के अंदर जाने के बाद में देखने मिलता है hyperlapse वाला option okay आप इसे click करने के बात में आपको interface देखने मिलता है simple से आपको जो भी वीडियो बनानी है आप hyperlapse से साथ में बना सकते हो और हाँ एक बात ध्यान में रखे कि आपको hyperlapse बनानी है तो आप जो है वो tripod का अगर यूज करते हो तो आपकी वीडियो जाना शेकी नहीं बनेंगी ओके और आपको आपको देखने मिलता है एक night hyperlapse का निशान अगर आपके फोन में है तो आपको मिल जाएगा आप इसे इनेबल करके night में भी hyperlapse बना सकते हो कि अगर आपको नहीं दिखता है तो पिर आपके फोन में नहीं होगा अब यह आप यह उपर आपको टॉप सेट में देखने मिलत करती है तो आप इसे भी यूज करके देख सकते हो अगले option की बात को जो कि होता है sorting करते वक्त काम आने वाला features यहने कि देखो गई कि किसी भी वीडियो को या फोटो को लाइक करना यानि कि ऐसा फेवरेट करना हो के तो देखो कि हम अकसर जो भी फोटो क्याप्चर करते है कुछ वीडियो निकालते हैं तो उसमें से कुछ वीडियो अच्छी नहीं होती है और कुछ फोटो भी अच्छी नहीं आपाती है तो ऐसे में हमारे फोन बहुत से फोटो कैप्चर करते हैं बहुत से वीडियो निकालते हैं लेकिन हम जब उन्हें चार्टे है जब अच्छ गार इज पर MSN को एगर में से चरा जूटेंग सरे घर ृढई काम करता है इसमें क्या करता हो कि इसमें आपको एक सिंपल के रहे!!!! सब्साइब सब्साइब नेologically कि निकालिए रहक्त निकल सकते हो तो आपको वहतीजीी हो जाता है जो कि हुँ आपके लिए बहुत ही helpful यह on करना है सेंपल से आप जाए सेटिंग के अंदर आपको लास्ट में देखने मिलता है शूटिंग मेथड और यहापे आपको देखने मिलता है प्रेस वॉल्यूम की टू इसको प्रेस कीजिए और पहला जो ऑप्षिन है वह आप चूज कर सकते हो टेक पिच्चर और वीड रिकॉर करने के लिए तो यह भी मुझे यूसफुल लगा अगले सेटिंग यहने की लास्ट और बिल्कुल आखरी फीजर्स की बाद को जो कि शूट या फिर शॉर्ट सजेशन ओके तो यह सभी स्मार्टफोन में आपको देखने नहीं मिलता लेकिन अगर आपके स्मार्ट गोला देखने मिलेगा एक स्पॉर्ट देखने मिलेगा जो कि आपको सजेश्ट करेगा कि आप इस तरह से बेस्ट शॉर्ट ले सकते हो और हापे आपको बिल्कुल सिम्पल से जाना है उस स्पॉर्ट के उपर वहापे आप जैसी स्पॉर्ट को मेल खाओगे तो हापे एक स में तो आप इसे भी यूज़ कर सकते हो और यह बहुत अच्छा लगा मुझे तो यह थे कुल मिला के 15 फीचर से अपर सेटिंग में होती है तो किसी की स्मार्टपॉन में कुछ फीचर नहीं हो सकते जैसे शॉर्ट सेशन या पर कुछ और फीचर आपको नहीं मिल सकते तो कु आपको यह बहुत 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 ब बाइ-बाइ